बांग्लादेश के लिए एक इंपॉर्टेंट खबर है इस टाइम पे कि बांग्लादेश का कचरा भी अब इंडिया को चाहिए। जी बिल्कुल आपने सही खबर सुनी है। बांग्लादेश का जो भी कचरा है, जो भी गार्बेज होता है, इंडिया अब उसको इंपोर्ट करेगा और अपने मुल्क के अंदर इसको इस्तेमाल करेगा। तो बांग्लादेश ने इतनी तरक्की कर ली है कि बांग्लादेश का जो कचरा होता है वो अब इंडिया इंपोर्ट करेगा बांग्लादेश से और बांग्लादेश को मोटे पैसे देगा। तो चलिए आज हम देखते हैं आपके साथ एक इंडियन मीडिया का रिपोर्ट जिसमें ये बात की जा रही है कि इंडियन अब बांग्लादेश का जो कचरा होता है, जो गार्बेज होता है, वो इम्पोर्ट करेगा अपने मुल्क और उसको यूज़ करेगा, उसको रिसाइकल करके चीज़ें बनाएगा। तो चलिए देखते हैं कि भाई बांग्लादेश ने इतनी तरक्की कर ली सच में, जो अब इंडिया उनकी गार्बेज को यूज़ करके उनसे चीज़ें बनाएगा। इंडियन मीडिया का काफ़ी इंटरेस्टिंग रिपोर्ट है तो चलिए आज की रिपोर्ट देखते फिर आपके साथ बात करते हैं।
इस खबर को आप ऐसे समझिए कि बांग्लादेश अपने जिस कचरे से निजात पाना चाहता है, उसी कचरे की भारतीय मार्केट में डिमांड कई गुना है और बांग्लादेश अपने द्वारा जनरेटेड इस वेस्ट को भारत में बेच के करोड़ों रुपए का रेवेन्यू जनरेट कर रहा है। अब कमाल की बात सुनिए, ये कचरा जिस रॉ मटेरियल से बनता है, वो रॉ मटेरियल भारत ही बांग्लादेश को बेचता है और आज इसी रॉ मटेरियल की वजह से बांग्लादेश भारत से एक्सपोर्ट के मामले में काफ़ी ज़्यादा आगे निकल चुका है। जिस कचरे या वेस्ट मटेरियल की बात हम आपसे कर रहे हैं, वो एक्चुअल में कॉटन का वेस्ट होता है। बांग्लादेश फ़िलहाल दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा गारमेंट एक्सपोर्टर है और गारमेंट्स के प्रोडक्शन के दौरान हज़ारों टन कॉटन और कपड़े का कचरा बांग्लादेश से निकलता है। अभी तक बांग्लादेश इस टेक्सटाइल वेस्ट को जला दिया करता था या फिर ऐसे ही इसे समुद्र में सड़ने के लिए डंप कर दिया जाता था। लेकिन ये आज से दस सालों पहले की बात थी। अब हालात, टेक्नोलॉजी और तरीके बदल चुके हैं और बांग्लादेश अब इसी कचरे से करोड़ों रुपए कमाना सीख चुका है। ऐसा क्यों और कैसे हो रहा है और भारत कैसे बांग्लादेश की मदद करके अपने करोड़ों रुपए बचा पा रहा है, आज इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके हमसे जुड़ने से हमारे कंटेंट की ताकत बढ़ती है और ऐसा कंटेंट आप तक लाने का हमें हौसला मिलता है। तो बांग्लादेश अब कॉटन वेस्ट की इतनी क्वांटिटी हर साल जनरेट करता है कि इसकी वजह से बांग्लादेश ओवरसीज मार्केट से 400 मिलियन डॉलर्स का रेवेन्यू जनरेट कर पाता है। स्पेशली ऐसे मार्केट से जहाँ पर इस वेस्ट कॉटन को रिसाइकिल करके नए गारमेंट्स प्रोड्यूस किए जाते हैं। और न केवल रिसाइकिल बल्कि इस कॉटन वेस्ट की अपसाइकलिंग करके भारत समेत कई देशों में कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स भी बनने लगे हैं जिसकी आफ्टर मार्केट वैल्यू काफ़ी ज़्यादा है। बांग्लादेश से हो रहे इंपोर्ट के हम अक्सर खिलाफ रहते हैं, लेकिन इस बार सिचुएशन कुछ ऐसी है जिसमें बांग्लादेश से इंपोर्टेड इस वेस्ट की वजह से बांग्लादेश और भारत दोनों फ़ायदे में है। आंकड़ों से समझे तो हर साल बांग्लादेश करीबन चार lakh ton cotton waste generate करता है, लेकिन बांग्लादेश के खुद के डोमेस्टिक मार्केट में इस वेस्ट को खरीदने वाले लोग अवेलेबल नहीं है। वहीं भारत में इस कॉटन वेस्ट की वजह से हैंडीक्राफ्ट सेक्टर फल फूल रहा है, क्योंकि इस सेक्टर में रॉ मटेरियल की ज़रूरत को इस सस्ते विकल्प से पूरा किया जा रहा है और भारत के हैंडीक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर्स का प्रॉफिट मार्जिन बढ़ चुका है। ग्लोबल लेवल पे देखा जाए तो पूरे विश्व में हर साल करीबन दस हज़ार करोड़ क्लोथिंग आइटम्स प्रोड्यूस होते हैं और इसमें से करीबन पैंसठ प्रतिशत कपड़े बारह महीनों में लैंडफिल जैसी जगह डंप कर दिए जाते हैं। जब ये कपड़े पड़े पड़े सड़ते हैं, तब इनसे कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस निकलती है, जो ग्लोबल वार्मिंग की एक और काफ़ी बड़ी वजह बनती है। थैंक्स टू रिसाइकलिंग और सेकेंड हैंड गारमेंट मार्केट जिसकी वजह से गरीब और जरूरतमंद लोगों तक ही कपड़े पहुँच पाते हैं। सस्ता वेस्ट कॉटन भारतीय मैन्युफैक्चरर्स के लिए तब तक ही अवेलेबल है, जब तक बांग्लादेश में गारमेंट रिसाइकलिंग का इकोसिस्टम डेवलप नहीं हो जाता। लेकिन जिस दिन ऐसा होता है, उस दिन भी भारतीय प्रोड्यूसर्स को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि भारत खुद हर साल दस लाख टन से ज़्यादा कॉटन वेस्ट प्रोड्यूस करता है और ये फिगर आगे चल के बढ़ सकता है। कॉन्टेंट अगर पसंद आया है तो कमेंट सेक्शन में एमआईआई यानी मेक इन इंडिया लिखने के बाद वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। धन्यवाद, जय हिंद।
तो वीडियो आप लोगों ने देख ली होगी, इंटरेस्टिंग लगी होगी। आप सबको पता है कि बांग्लादेश के अंदर इंटरनेशनल कंपनियां आती है, काम करती है, कपड़ा बनाती है और यही चीज़ फिर बांग्लादेश एक्सपोर्ट करता है। अब इन कपड़े का जो वेस्टेज हो रहा है, वेस्टेज मटेरियल होता है, पहले बांग्लादेश उसको डंप करता था समंदर के अंदर या उसको ज़मीन के अंदर गाड़ देता था। अब इंडिया वही कचरा या वही गार्बेज अभी इंडिया बांग्लादेश से इंपोर्ट करेगा, खरीदेगा और अपने मुल्क के अंदर उससे कई सारी चीज़ें बनाएगा। तो देखिए बांग्लादेश ने इतनी तरक्की कर ली है कि भाई अब उसका कचरा भी बांग्लादेश, और देखिए बांग्लादेश ने अब इतनी तरक्की कर ली है कि बांग्लादेश का कचरा भी अभी इंडिया इंपोर्ट करेगा और उससे चीज़ें बनाएगा। तो कॉटन का जितना भी इंपोर्ट है बांग्लादेश के अंदर, बांग्लादेश इंपोर्ट करता है, कंपनियां आती है वहां पे काम करती है, कपड़ा बनाती है, जो भी वेस्टेज मटेरियल होता है वो तो समंदर में जाता था या डंप करना होता था, वही वेस्टेज इंडिया इनसे इंपोर्ट करेगा, खरीदेगा और अपने मुल्क के अंदर से चीजें बनाएगा। तो देखिए इंटरनेशनल बड़े बड़े ब्रांड्स इसीलिए बांग्लादेश के अंदर आती है और काम करती है। एक चीज मैं आपके साथ और बता देता हूं, जो इंपोर्ट इंडिया करेगा वेस्टेज, वो बांग्लादेश इसको एक्सपोर्ट करेगा इंडिया को, तो यहाँ पे भी बांग्लादेश का रैंक जाएगी आगे, क्योंकि बांग्लादेश एक्सपोर्ट कर रहा है, चाहे कचरा ही क्यों एक्सपोर्ट ना करे। बांग्लादेश इस टाइम पे इंडिया को अगर कचरा एक्सपोर्ट कर रहा है तो भाई फिर भी बांग्लादेश का जो लेवल है वो आगे जाएगा, लेने वाला है और बांग्लादेश से इससे बहुत पैसा कमाने वाला है। ये थी रिपोर्ट, अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक लाजमी करें।